शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN NEWS को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। महाराष्ट्र राज्य धोबी परीट समाज महासंघ nagpur शहर की ओर से दसवीं में मेरिट आए समाज के विद्यार्थियों का प्रमाण पत्र देकर सम्मान किया गया। इस मौके पर डी डी सोनटक्के मौजूद थे। महाराष्ट्र धोबी परीट समाज महासंघ nagpur शहर की ओर से दसवीं की परीक्षा में समाज के विद्यार्थियों ने अव्वल अंक प्राप्त करते हुए मेरिट आए। ऐसे होनहार छात्रों का सत्कार शहर के सामाजिक कार्यकर्ता डी डी सोनटक्के इनके हाथों किया गया। कार्यक्रम की शुरुआत दीप प्रज्वलन और संत गाडगे बाबा इनके प्रतिमा को माल्यार्पण कर की गई। इस मौके पर शहर के मान्यवर नागरिक उपस्थित थे। विद्यार्थियों को डी डी सोनटक्के और उपस्थित मान्यवरों ने मार्गदर्शन किया। इस कार्यक्रम में आए विद्यार्थियों के अभिभावक काफी गरीब, ऑटो चालक, प्रेस की दुकान चलाने वाले हैं। धोबी समाज का मुख्य पारंपरिक व्यवसाय गंदे मैले कपड़े धोने का है। धोबी समाज को अब तक न्याय नहीं मिला है, या ये कहे कि समाज आर्थिक, सामाजिक और शिक्षा क्षेत्र में काफी पिछड़ा है, जिससे इस धोबी समाज के लोगों को और उनके विद्यार्थियों को काफी नुकसान हो रहा है। सबसे पिछड़ा वर्ग में धोबी समाज का उल्लेख आता है। इस समाज को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। इसके बावजूद इस धोबी समाज के विद्यार्थी अच्छे अव्वल अंक प्राप्त कर मेरिट आए हैं।
हाल ही में दसवीं का रिजल्ट निकला है और ये जो परिणाम आया है, इस बार भी लड़कियों ने बाजी मारी है, ऐसा मैं कहूँ तो बड़ी बात नहीं है। लेकिन लड़कियों के साथ साथ कुछ ऐसे भी लड़के हैं जिन्होंने भी अव्वल अंक, अव्वल अंक प्राप्त करते हुए अपने स्कूल का और अपने समाज का नाम रोशन किया है। आज हम जिस जगह पे है वहाँ पे धोबी परीट महासंघ की ओर से ऐसे मेधावी छात्रों का सम्मान किया जा रहा है। ये तमाम लोगों का डी डी सोनटक्के, जो डॉक्टर डी डी सोनटक्के साहब है, उनके हाथों आ, इन सभी को सम्मानित किया गया है। अब हम जो मेरिट स्टूडेंट है उनसे बात करते हैं। आ, आप बताइए कि किस प्रकार की आपकी पढ़ाई किया आपने?
पढ़ाई अच्छी हुई, माता पिता के मार्गदर्शन से ही अच्छी पढ़ाई हुई और अच्छे अंक मिला है।
मम्मी पापा का बहुत सपोर्ट रहा है वैसे तो, मतलब पढ़ाई मतलब उनका हर सपोर्ट रहने की वजह से हमने ऑल टाइम पढ़ाई की है स्कूल और कोचिंग की वजह से।
क्या समय होता था आपका पढ़ाई का?
पढ़ाई का सुबह का समय छः से पहले सुबह उठ के पढ़ाई करता था और फिर मतलब सुबह ही ज़्यादा लर्न होता था मेरा हर वक्त।
अब आप क्या आगे जाके क्या करना, करना चाहते हो?
हाँ, फ़िलहाल तो मेरे घर वालों ने बोला है कि गवर्नमेंट ऑफिसर के लिए अप्लाई करो, गवर्नमेंट ऑफिसर, तो उसके लिए प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी है। तो अभी फिर सिर्फ मेहनत करना है और घर का सपोर्ट है फुल, तो बस उनके इस पे खड़ा होना है।
बिल्कुल, इस प्रकार के ऐसे सैकड़ों छात्र छात्राएं हैं जिन्होंने काफ़ी अच्छा कामकाज किया है, वे लोग मेरिट आए हुए हैं। अब हम सीधा रुख करने जा रहे हैं धोबी परीट महासंघ के डीडी डॉक्टर डी डी सोनटक्के साहब के पास, क्योंकि डॉक्टर डी डी सोनटक्के सर अपने समाज के लिए हमेशा ही सरकार से दो हाथ करते हुए नजर आ रहे हैं। और ये जो समाज है, इस समाज को अब तक के सरकार की ओर से कोई भी न्याय नहीं मिला है। सोनटक्के साहब, क्या कहना चाहोगे?
आज निष्काम कर्मयोगी संत गाडगे बाबा महाराष्ट्र राज्य धोबी परीट महासंघ की ओर से हम आज जो nagpur में जो हमारे समाज बांधव है, ये समाज बांधव जो फुटपाथ पे प्रेस करते हैं, कोई हमारे समाज बांधव कोई ऑटो चलाते हैं, ये बच्चों ने 95% अंक ली है, इनका सम्मान करना ये हमारा पहले कर्तव्य है। क्योंकि गाडगे बाबा ने पहले बोला है, सब एक टाइम भूखे रहो लेकिन बच्चे को पढ़ाओ। ये हम आदर्श पूरे समाज के सामने रखते हैं कि हमारा धोबी समाज में अभी तक हमारे को आरक्षण का मामला 60-60 से चल रहा है, अभी तक हमको मिला नहीं, लेकिन स्वकर्तृत्व से हमारे समाज बांधव अपने बच्चों के लिए बेचारे एक टाइम भूखे रहते हैं। लेकिन आप एक उदाहरण देखिए कि राजू पिंपड़कर सादा एक प्रेस करता है, उसकी ल-, उन्होंने, उसके लड़के ने, लड़के ने बेचारे ने 95% किया। जो ऑटो चलाते हैं हमारे समाधान घोटकर है, उनके बच्चे में 94% किया है। ऐसे हमारे गरीब आर्थिक दृष्टि से कमकुवत बच्चे हमारे पालक, लेकिन अंक से अभी उनका सम्मान हमने करने का मौका इस छोटे खाने सत्कार में किया है। हमारे समाज के ऊपर बहुत अन्याय हुआ है, सरकार ने, राज्यकर्ताओं ने अन्याय किया है, लेकिन हम न्याय मिलने का जरूर कोशिश करेंगे। समाज का आदर्श, समाज का आशीर्वाद हमारे पीछे है, समाज को न्याय दिलवाएंगे, आरक्षण दिलवाएंगे, समाज को आगे लेने के लिए हम कुछ भी चाहे प्रयत्न करेंगे। ये हमारी कोशिश गाडगे बाबा के विचारों से रहेंगी।
बिल्कुल, संत गाडगे बाबा जी का जहां बात आती है तो संत गाडगे बाबा इन्होंने समाज के लिए काफ़ी अच्छा प्रबोधन किया है और इस तरह का प्रबोधन किया है कि एक समय में, एक टाइम में आप लोग भले भूखे रहना पसंद करो, लेकिन पढ़ाई निरंतर करो, क्योंकि अपने बच्चों को पढ़ाओ, क्योंकि कहते हैं ना कि पढ़ोगे लिखोगे तो बनोगे नवाब। और यही कामकाज और यही, अ, गाडगे बाबा की सीख आज इस समाज के लिए, विद्यार्थियों के लिए एक प्रेरणा, एक मार्गदर्शन जैसी बनी हुई है। आने वाले पीढ़ी को भी संत गाडगे बाबा इनके विचारों से, इनके मार्गदर्शन से पूरा अवगत होना पड़ेगा और तब कहीं ये जो मुकाम है ये हासिल हो सकता है, बशर्ते कामकाज करना होगा, कड़ी मेहनत से पढ़ाई करना होगा। और इन तमाम मैं मेरे छात्र छात्राओं के लिए यही कहना चाहूँगा कि हिमालय की है पुकार, बहादुरों बढ़े चलो, बढ़े चलो बढ़े चलो, आगे सबसे हो चलो। कैमरा पर्सन वीरेंद्र खोबरागड़े के साथ संजय मिरे, INBCN news, nagpur.